नमस्कार, मैं ऋचा सिंह और आप देख रहे हैं Cnews Bharat. 2024 के लोकसभा चुनाव में इस बार अखिलेश और राहुल की जोड़ी ने कमाल कर दिया। यूपी के दोनों लड़कों ने मिलकर न सिर्फ भाजपा को आईना दिखाया, बल्कि यूपी की जनता में एक बार फिर वही विश्वास पैदा कर दिया। यह इसका जीता जागता उदाहरण चुनाव प्रसार के दौरान देखने को भी मिला। आलम यह था कि दोनों की रैलियों में खचाखच भीड़ भरी थी, पैर रखने तक की जगह नहीं थी और ये भी वोट बैंक में तब्दील हुई। यही कारण है कि सपा और कांग्रेस ने मिलकर यूपी में 47 सीटें अपने नाम की। वहीं अब कहा जा रहा है कि 2027 का विधानसभा चुनाव भी एक साथ मिलकर लड़ेंगे, लेकिन उसके पहले उत्तर प्रदेश में विधानसभा उपचुनाव होने हैं, जिसमें कांग्रेस और सपा का गठबंधन महाराष्ट्र और हरियाणा चुनाव पर निर्भर करेगा। अगर कांग्रेस इन दो राज्यों में समाजवादी पार्टी को सीट देती है, तभी सपा यूपी विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस के किसी दावे पर विचार करेगी। मतलब सपा ने कांग्रेस के सामने बड़ी डिमांड रख दी है। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट। यूपी में विधानसभा की 10 रिक्त सीटों पर उपचुनाव होने हैं। इनमें से एक सीट सीसामऊ सपा विधायक इरफान सोलंकी को सात साल की सजा होने से खाली हुई है, जबकि नौ विधानसभा सदस्य अब लोकसभा सांसद बन चुके हैं। वहीं लोकसभा चुनाव के बाद अब कांग्रेस पार्टी ये चाहती है कि यूपी विधानसभा उपचुनाव में भी गठबंधन जारी रहे, लेकिन लखनऊ मध्य से समाजवादी पार्टी के विधायक रविदास मेहरोत्रा ने साफ कर दिया है कि अगर महाराष्ट्र और हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी सपा को सीट देगी, तभी यूपी विधानसभा उपचुनाव में ये गठबंधन जारी रह पाएगा। तो वहीं दूसरी तरफ यूपी विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस india गठबंधन के तहत सपा से साझेदारी चाह रही है। दरअसल हरियाणा की 20 सीटों पर मुस्लिम यादव समीकरण काफी प्रभावी है, जिसे सपा अपने पक्ष में मानती है। जाहिर है सपा 2027 की तैयारी में जुट गई है। पूरे प्रदेश में सपा पीडीए पंचायत करने की तैयारी कर रही है। पीडीए के अंतर्गत आने वाले अलग-अलग जातियों के बीच उनके अधिकारों को लेकर एकजुट करेगी। 2017 में समाजवादी पार्टी ने विधानसभा चुनाव में कांग्रेस के साथ गठबंधन किया था। 2017 के विधानसभा चुनाव में सपा ने कांग्रेस को गठबंधन में 105 सीटें दी थी, लेकिन कांग्रेस महज 7 सीटें जीत पाई थी। इसलिए इस बार सपा ने कांग्रेस के सामने अपनी डिमांड रख दी है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप बने रहिए Cnews Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।